कल पक्का लाकअप दिया गया था जिसमें पूरी सब्जी और हलवा था, तो उसका भी उनको लिया उन्होंने और उसके साथ ही ये थोड़े से चिंतित दिखाई दिए, इस प्रकार से सोते जगते रात।
Elvish yadav के जेल में जाने के बाद से ही हर कोई यही सवाल पूछ रहा है कि आखिरकार इन्वेस्टिगेशन कहाँ तक पहुंची है और क्या-क्या हुआ है। लेकिन जेल में जाने के बाद से ही सभी लोग सिर्फ और सिर्फ पुलिस की प्रतिक्रियाओं को जानना चाहते हैं। वहीं elvish yadav जो है वो जेल के अंदर जाकर हलवा पूड़ी खा रहे हैं और इसके अलावा वो सभी के साथ घुल मिल भी रहे हैं। हालांकि वो चिंतित दिखाई दे रहे हैं और रात भर वो सो भी नहीं पाए हैं। इस बारे में पुलिस ने जानकारी दी है। पूरी रात वो परेशान और चिंतित रहे। हालांकि खाना उन्होंने बिल्कुल सही तरीके से खाया है और जिसके अंदर उन्हें कुछ भी जो है अलग से करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि वो ये चीज़ जानते हैं कि वो गलत नहीं है और शायद अगर गलत नहीं है उनका ये कहना है तो उन्हें डरने की ज़रूरत नहीं है। ये इन्वेस्टिगेशन है, मात्र वो कानूनी रूप से कानून का साथ दे रहे हैं, उनका ये मानना है। कमेंट करके बताएं कि आपका क्या कहना है। गौतम बुद्ध नगर से और भी सब्सक्राइब कर दे चैनल Dekho Dekho को।